hello friends, मैं हूँ bholi और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। आज हम बनाने वाले हैं बच्चों की फेवरेट मुरमुरे के लड्डू। खाने में बहुत ही क्रंची, बहुत ही स्वादिष्ट और makarsankranti special ये लड्डू। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो मुरमुरा लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन कप मुरमुरे लिए हैं। ये बहुत ही ताज़े मुरमुरे हैं, मैंने अभी ख़रीदे हैं तुरंत। और अगर आपके पास मुरमुरे पहले से ही रखे हुए हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं, तो आप उन्हें थोड़ी सी कढ़ाई में डालिए और सूखे इन्हें रोस्ट कर लीजिए थोड़ा सा, तो ये क्रंची हो जाएँगे। क्योंकि नरम नरम मुरमुरे के लड्डू खाने में उतने स्वादिष्ट नहीं लगते हैं। तो ये देखिए बहुत ही क्रंची है ये वाले मुरमुरे अभी। तो मुझे तो इसे रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो तीन कप मुरमुरे लेंगे हम, आप चाहे कटोरी से नापिए चाहे कप से नापिए, लेकिन तीन कप ये मुरमुरे रहेंगे और एक कप हम यहाँ पर गुड़ लेंगे। अब एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और कढ़ाई में सबसे पहले हम एक चम्मच ghee डाल देंगे। तो इसे बनाने में कोई भी मेहनत का काम नहीं है ज़्यादा, बहुत ही जल्दी बन करके ये तैयार हो जाएगी। और कोई भी तार चाशनी कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको, बिना टेंशन दस मिनट में बन करके आपकी ये मुरमुरे की लड्डू बिल्कुल तैयार हो जाए। तो जैसे ही ये ghee मेल्ट हो जाए हम इसमें गुड़ डाल देंगे। तो गुड़ को आप पहले से ही तोड़ लीजिए और ये बहुत जल्दी से मेल्ट होना स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह से फ्लेम को लो रखिए और कंटिन्यू इसे चलाते रहिए। अगर गुड़ के टुकड़े बड़े-बड़े हैं तो इस तरह से चम्मच में आप हल्का हल्का सा दबाते जाइए तो ये टूट जाएगी और जल्दी से मेल्ट भी हो जाएगी। फ्लेम को हाई नहीं करना है यहाँ पे, नहीं तो गुड़ जल जाएगी। तो फ्लेम का ही बस ध्यान रखना है आपको और इसे कंटिन्यू चलाते रहिए। तो ये देखिए लगभग तीन से चार मिनट में ही गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और इसमें से अब झाग झाग से आने लगे हैं। तो बस यहाँ पर हमें आँच का खास ध्यान रखना है, फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं करना है हमें, मीडियम टू लो रखिए आप और कंटिन्यू इसे चलाते रहिए। तो देखिए बहुत सारे बबल दिख रहे हैं आपको और ये एकदम झाग झाग से होने लगे हैं। तो हल्का सा इसे हम और पकाएंगे अब, और बस इसमें कोई तार वार नहीं देखना है हमें। अब फ्लेम को हाई कर लेंगे थोड़ी देर के लिए और फटाफट से इसमें चम्मच चलाएंगे। और ये देखिए बहुत सारे बबल्स आ गए हैं इसमें। गुड़ हमारी अच्छे से पक चुकी है। तो बस अब गैस को बंद कर लेंगे या आंच को आप कम कर लीजिए और इसमें फटाफट से मुरमुरे डालिए और मिक्स कर लीजिए। तो अगर आपने अनुपात सही रखा है तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी इसे बनाने में और हमारी जो लड्डू है वो बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होगी। तो ये लीजिए मैंने मिक्स कर लिया है।
अब इसे उतार करके हम लड्डू बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो एक कटोरी में आप पानी रख लीजिए, क्योंकि ये गर्म है और गरम गरम ही इसे हमें बनाना है। तो हाथ में थोड़ा सा पानी लगाते जाइए और इस तरह से हाथ में रखिए आपको जिस भी साइज़ का बनाना है उस, उस साइज़ का। और बस दोनों हाथों की सहायता से इसे हथेलियों के बीच में रख करके इस तरह से दबाते जाइए। हल्का हल्का सही से प्रेस करते जाइए और बहुत ही फटाफट बनाना इसे। अगर ये ठंडी हो जाएगी तो आप बिल्कुल भी नहीं बना पाएंगे इससे लड्डू। तो बहुत ही फास्ट करना है इसे। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने सारे लड्डू बना लिए हैं। बिल्कुल भी बिगड़ने का कोई टेंशन नहीं है और ना ही हमें कोई तार या चाशनी बनानी है। बिल्कुल दस मिनट में आपकी ये लड्डू बन करके रेडी हो जाएगी। तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।